ना पूछो कि मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफर का इरादा किया है। ना हारूंगा हौसला उम्र भर, ये मैंने किसी से नहीं खुद से ये वादा किया है। और इसी के साथ क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा आज के क्लास का टाइमिंग आप सभी देख लेना ताकि आपका एक भी क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। और आज हम सभी मिलकर कवर करने वाले हैं 28 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। उसके पहले बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी फर्स्ट टाइम आ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के बेल को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट मिलता रहे। और किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट जो है ऑनलाइन सेट बोलते हैं, प्रैक्टिस सेट बोलते हैं, आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद एप्लीकेशन के ऊपर भी दे सकते हैं। और आपको हर एक टेस्ट जो है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर 349 वाला पैकेज देकर बाई करते हैं तो एक साल के वैलिडिटी के साथ हर एक एग्जाम का जो है मॉक टेस्ट आपको दिया जाएगा हमारे चैनल पर एक साल तक जो भी एग्जाम होगा। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न जो है वो हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और आज का जो पहला क्वेश्चन है वह यह है कि 2019 के लिए वैश्विक नागरिक पुरस्कार जो है सिस्को यूथ लीडरशिप अवार्ड किसने जीता है, ये आपको बताना है। और ये अवार्ड मिला है आप सभी को global citizen prize Cisco youth leadership award जो है ये दिया गया है आपका option number B Priya Prakash को। ऑप्शन नंबर आपके बी जो देख रहे हैं वो हमारा बिल्कुल सही है। यहां पर प्रिया प्रकाश अब जो फोटो में दिखाई दे रहे हैं वो यही है, एक्ट्रेस को मत समझ लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है। The gateway जो एक किताब है यह वरिष्ठ नागरिकों की सुरक्षा पर एक सामाजिक टिप्पणी की गई है। यह किताब किसके द्वारा लिखी गई है यह आपको बताना है। The gateway वरिष्ठ नागरिकों की सुरक्षा पर एक सामाजिक टिप्पणी की गई है इस किताब में, यह किसके द्वारा लिखी गई है? और यह लिखा गया है आपका हरिहरन बाल गोपाल के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी। आप देख भी पा रहे होंगे फोटो में हरिहरन बाल गोपाल, और यहां पर साइड में उनके जो है वो एक किताब का कवर पिक है, स्टार्टिंग पेज है the gateway का, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कि तुनिसिया के प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और तुनिसिया के नए प्रधानमंत्री जिन्हें बना दिया गया है उनका नाम है आपका एलिस फकफक, ऑप्शन नंबर आपका सी। और तुनिसिया का जो कैपिटल है वो है आपका तुनिस, और वहां पर मुद्रा इस्तेमाल किया जाता है आपका तुनिसियन दिनार, ठीक है। और फोटो में जो आपको दिखाई दे रहे हैं इन्हीं का नाम है आपका एलिस फकफक, ठीक है। अगला प्रश्न हमारे सामने है कि ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, ब्रेक्सिट के माध्यम से मार्गदर्शन करने के लिए किसे बैंक ऑफ इंग्लैंड का गवर्नर जो है वो नामित किया गया है, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। और बैंक ऑफ इंग्लैंड का गवर्नर यानी राज्यपाल जिसे नियुक्त किया गया है उनका नाम है आपका एंड्रयू बेली, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है, एंड्रयू बेली। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ग्रीन पीस इंडिया के अकॉर्डिंग, उनके अनुसार देश का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा है? सबसे पॉल्यूटेड, सबसे प्रदूषित शहर जो है वो है आपका झरिया, ऑप्शन नंबर आपका भी आपको पता भी है, कोयले की खदान वगैरह बहुत है यहां पर, तो सबसे पॉल्यूटेड सिटी जो है वो है आपका इंडिया का झरिया, जो कहां पर पड़ता है? तो जो पड़ता है आपका झारखंड में। और आज का आपका पहला प्रश्न ये निकल कर आ रहा है, झारखंड के सीएम कौन है नए जो बने हैं? हेमंत सोरेन, सभी को पता है। और झारखंड का राजधानी है आपका क्या? रांची। आप सभी को कमेंट कर कर ये बताना है कि झारखंड के राज्यपाल का नाम है क्या। ये आपका आज का पहला प्रश्न है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसने 2019 में पश्चिम बंगाल को शीर्ष शासी राज्य के रूप में प्रतिस्थापित किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला खास कर कर। Which among the following has replaced West Bengal को रिप्लेस करने वाला कौन सा राज्य है, किस मामले में? गवर्निंग के मामले में, और वो है आपका गुजरात, ऑप्शन नंबर आपका डी, ठीक है। और गुजरात के सीएम कौन है? विजय रूपानी। वहां के गवर्नर यानी राज्यपाल कौन है? तो आचार्य देवव्रत, और कैपिटल है वहां का गांधीनगर। अगर वहीं बात करें पश्चिम बंगाल के, तो पश्चिम बंगाल के सीएम कौन है? ममता बनर्जी। वो कैपिटल तो कैपिटल कलकत्ता, और गवर्नर कौन है? तो वो है आपके जगदीप धनखड़। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस भारतीय महिला ने निशानेबाजी में ऑस्ट्रेलिया में एक टूर्नामेंट चल रहा था आपका माइटन कप, इसमें शीर्ष स्थान जो है वो प्राप्त किया है? किस भारतीय महिला ने निशानेबाजी में जो ऑस्ट्रेलिया एक कंट्री है, वहां पर एक टूर्नामेंट, एक प्रतियोगिता चल रहा था जिस टूर्नामेंट का नाम क्या था, माइटन कप, उसमें जो है वो गोल्ड मेडल जीता है। और मैं आपको बता दूं, दो महिला ने जीता है, एक तो आपका ऊपर अपूर्वी चंडेला ने और दूसरा आपका दिव्यांश सिंह पवार। इन लोगों ने जो है वो गोल्ड मेडल जीता है आपका शूटिंग में, ठीक है। अगर महिला की बात करें तो अपूर्वी चंडेला और पुरुष की बात करें तो दिव्यांश सिंह पवार, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। मेंस में दिव्यांश सिंह पवार और महिला में तो अपूर्वी चंडेला। और एक बात, आज का आपका दूसरा प्रश्न ये निकल कर आ रहा है कि ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल, ऑस्ट्रेलिया का करेंसी, ऑस्ट्रेलिया नहीं ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल, ऑस्ट्रेलिया का करेंसी और ऑस्ट्रेलिया के राष्ट्रपति का नाम आप सभी को कमेंट कर कर बताना है। ये आपका आज का दूसरा प्रश्न है। माइटन कप पुरुष के कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीतने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? दिव्यांश सिंह पवार। और महिलाओं की कैटेगरी में तो अपूर्वी चंडेला। अगला प्रश्न हमारे सामने है, WHO यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा किस वायरस के प्रकोप को एक आपातकालीन घोषित करने का निर्णय लिया गया है? और ये इमरजेंसी कहां पर लगा है, किस वायरस के द्वारा? तो कोरोना वायरस के द्वारा जो है वो चाइना में जो है वो इमरजेंसी लगाया गया है WHO के द्वारा, ठीक है। और एक बात कि WHO के हेड कौन है? तो वो है आपके टेड्रोस एधनोम। और WHO का जो हेड क्वार्टर है वो कहां पर है? तो वो है आपका जेनेवा, जो पड़ता है आपके स्विट्जरलैंड में। अगला प्रश्न हमारे सामने है, इंडिया रेटिंग्स के अनुसार वित्त वर्ष 2021 में कितने प्रतिशत तक की विकास दर का अनुमान लगाया गया है? तो इंडिया रेटिंग्स के द्वारा वित्त वर्ष 2021 में 5.5% की विकास दर का जो है वो अनुमान लगाया गया है। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस राष्ट्र की सरकार ने स्कूली छात्रों को संविधान की प्रस्तावना पढ़ाना जो है वो कंपलसरी कर दिया है? तो ये नियम पास किया गया है महाराष्ट्र राज्य सरकार के द्वारा, यानी संविधान की प्रस्तावना का सारा पढ़ाई जो है वो महाराष्ट्र के स्कूलों में जो है वो करवाया जाएगा। और महाराष्ट्र कैपिटल क्या है? तो वो है आपका मुंबई। वहां के मुख्यमंत्री कौन है? उद्धव ठाकरे।
और गवर्नर राज्यपाल की बात करें तो भगत सिंह कोश्यारी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कृषि भूमि पट्टे पर यानी लीज पर देने की नीति लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? और ये बन गया है आपका उत्तराखंड। कौन सा राज्य? तो उत्तराखंड। ठीक है, अब अगर आप किसान, वहां की किसान 30 लाख साल के लिए अगर अपना जमीन लीज पर देते हैं तो उनको इनके बदले पैसा वगैरह भी जो है मिलेगा। तो पहला एग्रीकल्चर यानी भूमि जमीन जो है वो लीज पर देने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो वो बन गया है आपका उत्तराखंड। और उत्तराखंड के सीएम तो त्रिवेंद्र सिंह रावत, कैपिटल देहरादून, और राज्यपाल कौन है? तो बेबी रानी मौर्य। अगला प्रश्न हमारे सामने है, ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो उनका नाम है आपका एकातेरिनी सेकेलोप्रोपोलू। ठीक है, बहुत अजीब सा नाम है लेकिन आप याद रखिएगा, ये ग्रीस की पहली राष्ट्रपति महिला है। और ग्रीस का कैपिटल क्या है? तो वो है आपका एथेंस, और वहां पर मुद्रा इस्तेमाल किया जाता है आपका यूरो। अगर बात करें आज के लास्ट प्रश्न का तो वो है दिल्ली में भारत की पहली वैश्विक मेगा विज्ञान प्रदर्शनी विज्ञान समागम जो नाम दिया गया है, इसका उद्घाटन कौन करेगा? और ये करेंगे हमारे देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी। ठीक है, तो ये थे आपकी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर 28 जनवरी का, जो क्लास रोज सुबह में 4:30 बजे आप सभी का चलता है। ठीक है, सो क्लास अच्छा लगा है तो एक लाइक आप जरूर करिएगा, और साथ साथ यही बोलूंगा जाते जाते क्लास का टाइमिंग एक बार देख लें ताकि आपका क्लास जो है वो बिल्कुल भी मिस ना हो। सो मेरे जितने भी भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।